हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं gk nice YouTube channel. इस वीडियो में जनरल नॉलेज के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे, तो वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। बस वीडियो आपने एंड तक देखनी है, हर एक क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखना है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अलमाटी बांध किस नदी पर निर्मित है? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कृष्णा नदी पर। अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर कर्नाटक में स्थित है, याद रखिएगा कर्नाटक में। और इस पर जल विद्युत परियोजना 2005 में बनकर तैयार हुई थी, ठीक है। तो ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्यों ने भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश किया था? ठीक है, आर्य जब भारत में आए थे ये खैबर दर्रे से होकर आए थे। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। और आर्य भारत में चार गाह के खोज में आए थे, ठीक है, चार गाह ये नहीं है पशुओं को चराते थे और चार गाह की खोज में भारत आए थे खैबर दर्रे से होकर। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिरनार पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? देखिए गिरनार पहाड़ियाँ गुजरात में स्थित है। गैसे गिरनार गैसे गुजरात, ऐसे याद रख सकते हैं। और गुजरात के जूनागढ़ जिले में ये स्थित है और अहमदाबाद से 327 किलोमीटर ये जूनागढ़ जिला है, ठीक है। तो जूनागढ़ जिले में स्थित है गिरनार की पहाड़ियाँ गुजरात के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैक पगोडा के नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? देखिए फ्रेंड्स, ब्लैक पगोडा के नाम से प्रसिद्ध है कोणार्क का सूर्य मंदिर। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा, कोणार्क का सूर्य मंदिर। ये सूर्य देवता को समर्पित है और ये पूरी ओडिशा में स्थित है, याद रखिएगा पूरी ओडिशा में। और इसका जो निर्माण कराया था गंग वंश के शासक हुए हैं नरसिंह देव प्रथम। उन्होंने 1250 में इस मंदिर का निर्माण कराया था नरसिंह देव प्रथम ने। कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया की दवा कुनैन निम्न में से किस वृक्ष से प्राप्त होती है? देखिए मलेरिया की दवा कुनैन ये प्राप्त होती है सिनकोना से। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। सिनकोना वृक्ष होता है और इसकी छाल से प्राप्त होती है कुनैन की दवा, ठीक है, कुनैन जो मलेरिया की दवा होती है और ये पादप में आती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मसालों का बगान कहाँ जाने वाला राज्य है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केरल को मसालों का बगान या मसालों का बगीचा कहा जाता है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रेलवे तंत्र कब स्थापित किया गया था? देखिए भारत में रेलवे तंत्र स्थापित किया गया था अठारह सौ तिरपन में। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा अठारह सौ तिरपन में। उस समय लॉर्ड डलहौजी का समय था, भारत के जो वाइसराय थे लॉर्ड डलहौजी थे। तो अठारह सौ तिरपन में भारतीय रेल तंत्र स्थापित किया गया था और सर्वप्रथम रेल जो चली थी वो मुंबई से ठाणे के बीच चली थी, याद रखिएगा लॉर्ड डलहौजी के समय पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यों को वित्त आवंटन किसकी संस्तुति पर किया जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा राज्य वित्त आयोग की संस्तुति पर। तो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार की श्रेणी से हटाकर किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया? देखिए, संपत्ति का अधिकार पहले मूल अधिकारों में होता था, लेकिन एक संविधान संशोधन हुआ, चवालीसवां संविधान संशोधन, ये 1978 में हुआ था। और जो संपत्ति का अधिकार होता है उसको मूल अधिकार से निकालकर अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया था 300 के कै में। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद 300 के कै में संपत्ति का अधिकार आता है, पहले मूल अधिकारों में आता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में तंबाकू का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। तो सबसे ज़्यादा तंबाकू उत्पादन करता है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रधनुष क्रांति का संबंध किससे है? हरित क्रांति, श्वेत क्रांति और नीली क्रांति, इन तीनों क्रांति से संबंध है इंद्रधनुष क्रांति का। ठीक है, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, इन सभी से संबंध है इंद्रधनुष क्रांति का। नीली क्रांति, इसमें मत्स्य और झींगर पालन आता है। श्वेत क्रांति दूध उत्पादन होता है। हरित क्रांति ये आपकी कृषि से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोप की सबसे लंबी नदी है। यूरोप की सबसे लंबी नदी है वोल्गा नदी। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, वोल्गा नदी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यू मूर द्वीप किन दो देशों के बीच विवाद का कारण है? देखिए, न्यू मूर द्वीप ये स्थित है भारत और बांग्लादेश के बीच, तो भारत और बांग्लादेश के बीच इस पर विवाद चलता रहता है, तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? नासिक गोदावरी नदी के तट पर स्थित है, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या किस नदी के तट पर स्थित है? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सरयू नदी पर। अयोध्या सरयू नदी पर है और फैजाबाद में पड़ता है, फैजाबाद में। ठीक है, तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हमने कवर किए, इंपॉर्टेंट थे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।